हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है और आज हम इस video में दोस्तों आपको कार का dashboard क्लीन करके दिखाएंगे और polish करके दिखाएंगे प्रॉपर किस तरह से आप भी अपनी कार का बहुत ही आसानी से dashboard क्लीन कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों मैं आपको इसकी कंडीशन दिखा देता हूं, देख लीजिए काफ़ी दिनों से मैंने इसे क्लीन नहीं किया है और यहाँ पर ये फेविक्विक गिर गया था तो मैंने इसे क्लीन किया है। देखिए स्क्रैचेस भी आ गए हैं, स्क्रैच को भी हम मिटाने की कोशिश करेंगे, काफ़ी ज़्यादा ये डर्टी हो गया है। dashboard में polish करने से क्या फ़ायदा होता है दोस्तों, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। इतना गंदा दिखाई दे रहा है दोस्तों, एकदम ये चमचमाता हुआ दिखाई देगा आपको। video को बस लास्ट तक देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक साफ कपड़ा ले लेना है आपको और इसकी मदद से हम dashboard को क्लीन करेंगे। जितनी भी यहाँ पर डर्ट वगैरह दिखाई देगी आपको तो उसको सबको निकालना है। जैसे डस्ट वगैरह है तो सबको झटक देना है अच्छे से। देखिए इस तरह से मैं झटक देता हूँ और ये जो वेंट दिखाई दे रहा है एसी वेंट, इनके अंदर भी आपको कपड़ा डालकर क्लीन कर देना है अच्छी तरह से, ताकि ये भी बिल्कुल ही क्लीन हो जाए, क्योंकि इस पर भी काफ़ी ज़्यादा डर्ट जम जाती है दोस्तों। तो चलिए जल्दी से मैं इस काम को कर लेता हूँ और इसके बाद क्या करना है वो आपको मैं बताऊँगा। तो चलिए दोस्तों मैंने कर दिया है। अब देखिए आपको एक शैम्पू लेना है और एक ब्रश लेना है, ख़राब ब्रश, कोई भी आप शैम्पू यूज़ कर सकते हैं, सिंपल एक शैम्पू लगेगी, इससे ज़्यादा शैम्पू नहीं लेना है। और कुछ इस तरह से देखिए dashboard में हम डालेंगे। शैम्पू को किस तरह से डालना है दोस्तों मैं आपको बता दूं, जहां पर अगर कोई ऐसी बटन वगैरह लगी है इलेक्ट्रॉनिक की या फिर स्टेरियो है, इसके ऊपर नहीं डालना है। जो बड़े बड़े मोटे मोटे पार्ट दिखाई दे रहे हैं ऊपर, जहां भी आपको गंदगी दिखाई दे रही है उसके ऊपर डालना है और उसके बाद हल्का हल्का उसमें पानी छींच देना है। एक तरह से ऐसे कह लो कि हम इसे ड्राई washing करने वाले हैं, ड्राई cleaning करने वाले हैं। तो देखिए मैंने ये जैसे ही डाला और अब एक ब्रश लेना है और ब्रश की मदद से जितनी भी यहाँ पर आपको डर्ट जमी दिखाई दे रही है या फिर कुछ ऐसे निशान होते हैं, हम रख देते हैं खाने पीने की चीज़ तो वो लग जाते हैं, तो उनको बिल्कुल ही प्रॉपर तरीके से क्लीन कर लेना है, बहुत आसानी से निकल जाते हैं। तो चलिए जल्दी से मैं इसे भी क्लीन कर लेता हूँ और इसके बाद क्या करना है मैं आपको बताऊँगा। देखिए बिल्कुल अच्छे से बारीकी से साफ़ करना है दोस्तों, जितने अच्छे से आप साफ़ करेंगे उतना ही ज़बरदस्त ये dashboard चमकदार दिखाई देगा आपको। तो देख लीजिए दोस्तों मैंने इस तरह से यहाँ पर क्लीन कर लिया है। अब यहाँ पर मैंने जितना भी क्लीन किया है इसको हम एक कपड़े से साफ़ करेंगे। तो किस तरह से साफ़ करेंगे देखिए दोस्तों। तो सबसे पहले दोस्तों आपको एक सूखा कपड़ा लेना है। इस तरह से देखिए हम इसकी सफाई करेंगे। जितनी भी शैम्पू वगैरह हमने लगाया है और cleaning करा है तो उसको सूखे कपड़े से साफ़ कर देंगे और उसके बाद फिर एक गीला कपड़ा लेंगे और उससे जितनी भी शैम्पू लगी है मतलब कि बिल्कुल ही हम साफ़ कर देंगे ताकि शैम्पू का नामो निशान मिट जाए। देखिए मैंने हल्का सा गीला कर लिया है और देख सकते हैं दोस्तों काफ़ी आपको अभी साफ दिखाई देने लगा होगा। काफ़ी दिनों से मैंने इसे क्लीन नहीं किया था और अगर एक बार आप इसे क्लीन कर लेते हैं दोस्तों तो कई महीने कुछ नहीं होता है, बस हल्का सा आपको सूखा कपड़ा मारना रहता है। अगर हल्की फुल्की डस्ट जमती है तो निकल जाती है। तो हमने लिए हैं यहाँ पर मोटोमैक्स का polish और इससे interior भी polish कर सकते हैं और एक्सटीरियर भी polish कर सकते हैं। कुछ इस तरह से ये दिखाई देता है, देख लीजिए दोस्तों, स्पंज में आता है ये छोटा सा टुकड़ा।
शायद आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा दोस्तों, लेकिन इस स्पंज के अंदर ही जेल लगा हुआ है। जितना भी लिक्विड आता है polish का तो इसके अंदर ही आता है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है मात्र बीस रुपये में ये आपको मिल जाएगा। कोई भी ऑटो पार्ट्स की दुकान से आपको बहुत आसानी से मिल जाता है। तो चलिए अब इसे किस तरह से यूज़ करना है मैं आपको बताता हूँ। तो सिंपल कुछ इस तरह से आपको फॉर्म को पकड़ना है और हल्का हल्का जिस भी पार्ट में आपको पॉलिशिंग करना है उस जगह पर ही हल्का हल्का लगाना है। बहुत जम से प्रेस नहीं करना है आपको फॉर्म को, नहीं तो सारा एक ही जगह लग जाता है। Polish लिक्विड लगाते समय इस बात का खास ध्यान रखना है दोस्तों कि आपको कोई भी ऐसी जगह पर नहीं लगाना है जहाँ पर आपका बार बार हाथ जाता हो। जैसे कि अगर हॉर्न का जो कैप है उस पर या गियर नॉब के हैंड ब्रेक के ऊपर और जो स्विचेस दिए होते हैं उन पर नहीं लगाना है आपको। और हमने फॉर्म का एक दूसरा टुकड़ा ले लिया है यहाँ पर। इससे ये फ़ायदा होगा दोस्तों कि हमारा लिक्विड बच जाएगा। हल्का हल्का हम लिक्विड लगाते जाएंगे एक फॉर्म से और दूसरी से घिसाई करते जाएंगे तो लिक्विड भी बच जाएगा और अच्छी तरह से घिसाई भी हो जाएगी। देखिए दोस्तों इस तरह से मैं चमका लेता हूँ जल्दी से और आपको फाइनल लुक दिखाऊंगा। आप भी बोलेंगे वाकई में बहुत ही शानदार यहाँ पर चमक आ गई है। तो इस तरह से आप भी अपनी कार में पॉलिशिंग कर सकते हैं। दोस्तों ऐसे ही छोटे-छोटे कार बाइक बाइसिकल से रिलेटेड video मैं आपके लिए लगातार लाते रहता हूं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे कि दोस्तों मैं आपको बता रहा था इससे फ़ायदा क्या होता है। फ़ायदा ये होता है दोस्तों कि जो हमारी नई कार रहती है या पुरानी कार, इस पर हम जब पॉलिशिंग करते हैं तो डायरेक्ट जो धूप पड़ती है वो plastic पर नहीं पड़ती है। इससे plastic के जो कलर है वो नहीं उड़ते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा स्कूटर वगैरह में अक्सर कलर उड़ जाते हैं, इसी तरह से इनके dashboard के कलर उड़ जाते हैं। तो इसे हमें लगा देना चाहिए तो एक परत जैसी जम जाती है समझो, और चमक भी आ जाती है। इससे हमारे कार के dashboard को फ़ायदा होता है। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं आप, कंपेयर करके देख लेना कि पहले कैसा दिखाई दे रहा था और अभी कैसा दिखाई दे रहा है। तो, तो आप भी इस तरह से अपनी कार का dashboard क्लीन कर सकते हैं और उसे polish कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये था हमारा छोटा सा video. Video कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर video अच्छा लगा हो तो video को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank You.